रिशी सिंग अब रिशी सिंग नहीं रहे बलकि बड़े स्टार बन चुके हैं इतने आगे निकल चुके हैं कि शायद वहां से पवंदीब को भी आप देख नहीं पा रहे होंगे जी है रिशी सिंग ने अपने हुनर से कावियलिय से वो मुकाम हासिल कर दिया जो शायद पवंदीब इतने टाइम से नहीं कर पाए ऐसा हम नहीं वलकि इस वीडियो के कॉमेंट्स बता रहे हैं जिसमें रिशी सिंग का सामना प्रेडूसर करन जोहर से हुआ करन जोहर ने खुद कहा कि रिशी सिंग से एक रिवेस्ट करता हूं कि वो हमारे शो के गेस्ट बने पर लग करन जोहर शायद अपने शो काफी विद करन में रिशी सिंग को गेस्ट के तोर पर बलाएंगे और करन जोहर जो कह देते हैं वो करते भी हैं और हो सकता है कि यही से रिशी सिंग को वॉलिवुट का रास्ता दिख जाए क्योंकि करन जोहर रिशी सिंग की मदद कर सकते हैं उनका सपना पूरा कर सकते हैं और करन जोहर तो वॉलिवुट के बाश्या कहे जाते हैं अगर ऐसा हुआ तो रिशी सिंग पवंदीब से बहुत आगे चले जाएंगे क्योंकि रिशी सिंग को सी दे वॉलिवुट में जाने का मौका मिलेगा और बड़ा ब्रेक भी मिल सकता है जो अब तक पवंदीब को नहीं मिला वहीं आपको बता दे रिशी सिंग को करन जोहर से पहले और भी कई ओफर्स मिल चुके हैं फिल्मों के भी ओफर्स मिल चुके हैं विदिपता 21 हैं ऐसा हम नहीं वलकि करंजोहर ने खुद का रिषी ये विदिपता की टकार जबरदस्थ है तो उनों को बहुत पसंद किया जाता है जब रिषीने करंजोहर के सामने किसरीया तेरा इश्क है पिया गाना गाया तो करहन जोर ने का क्या तुम विदिपता दे प्यार करते हो या फिर कॉंप्लिमेंट देने के लिए के गाना गार है अब इसके बाद तो रिश्री शर्मा गाया और फिर तो शो में एक अलग ही रौना का गई इस जोड़ी के दल्चस वीडियो देखने के लिए आप एक्साइटेड हैं तो कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं ताकि इनके जबरदस्ट वीडियो सबसे पहले हम आप तक पहुचाएं टीवी का पॉपुलर सिंगिंग रियालिटी शो इंडियान आइडल का सीजन 13 इंदिनों खुब एडिटीनमेंट कर रहा है इस शो के सभी सीजन काफी चर्चा में रह चुके हैं अभी तक शो को 12 विनर मिल चुके हैं और लोगों के सामने काफी जाधा टैलेंट भी देखा वही उनके बीच की बॉंडिंग भी लोगों का खुब ध्यान खीसती है अगर इंडिया राइडर 12 की बात करें तो विनर पवंदीब राजन और फर्स्ट रर्नर अप रही अरुनिता कांचिलाल ने शो के दौरान एक साथ काई बार परफॉर्मेंस किया दोनों की जोड़ी एक जोड़ी काफी चर्चा में है तो आईए जानते हैं कि इस जोड़ी के बाहर होने के बाद भी लोग इनका नाम क्यों ले रहे इंडिया राइडर 13 धीरे धीरे आगे बढ़ता जा रहा और शो को 15 कंटेस्टन पहले ही मिल चुके थे और आब 8 कंटेस्टन शो में बाकी ह इनिए से कुछ ही दिन में हमें एक बिनन मिल जाएगा वही इनिए से दो कंटेस्टन गुजरात की काफ्याली में और जम्मु कश्मीर के चुराग कोटमाल की काफी चर्चा हो रही है हाला कि दोनों eliminate किये गया थे और काव्या लिमे को बाहर भी कर दिया गया चुराक कोदबाल अभी शो के अंदर ही है लेकिन कहा जा रहा है कि चुराक को भी जल्द ही बाहर कर दिया जाएगा तरसल शो में दिखाया गया था कि चुराग ने काव्या लिमे को प्रपोस्ट किया और नों ने मना भी कर दिया चुराग कोदबाल उनका ध्यान खीशने के लिए कुछ ना कुछ करते ही रहते थे शिराग कोदबाल और काव्या लिमेरे एक साथ का ही परफॉर्मिस दी जिसने खुब लाइम लाइट बटोरी और जज़स के साथ दर्शुकों का भी खुब एंटरेटेन्मेंट हुआ इन दोनों को लेकर शो के होस्ट आदेत नाराइट से लेकर जज़ हिमेश इश्पिया नेहाककर और विशाल ददलानी भी खुब हसी मजाग करते नजराय थे अब देखने वाली बात ये होगी की काव्या किना होने पर चिराग तक क्या हाल किया जाएगा क्योंकि काव्या के शो से आउट होने के बाद काव्या ने शो को लेकर जो खुलासे की है और सुटकर हर किसी के होश उड़ गये काव्या ने बताया कि ये सब शो की वज़े से करवाया गया था बलकि उनके और शुरा के बीच ऐसा कुछ भी नहीं है इंडेन आइडल 12 में जब पबंदी प्राजर नर्मता काचिलाल के अफिर की चर्चा आई थी तब लोगों का कहना था कि मेकस ट्यारपी के लिए ऐसा कर रहे हैं फिलाल जो भी हो लेकिन दोनों की जोड़ी को खुब पसंद किया गया था और आज भी अकसर इनकी चर्चा होती रहती हैं आज भी दोनों अपना रिष्टा दोस्ती का बताते हैं वेल फैंस तो इन्हें एक साथ शादी के बंदन में देखना चाते हैं आप इस वारे में क्या कहना चाहेंगे कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं इंडिया नाइडर 13 इन दिनों टीवी पर आ रहा है और एक महिने से ज़्यादा समय से लोगों का जम कर एंटेटेन्मेंट कर रहा है शो के सीजन को टॉप 15 कंटेंस्टेंट पहले ही मिल चुके थे और इनहीं के पीश तकड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा था क्योंकि सभी एक से एक बढ़ कर एक परफॉर्मिस दे रहते बही शो के दोरान संगीत जगत की कोई ना कोई हस्ती आकर सभी कंटेंस्टेंट का खूब एंटेंटेंट कर रही थी इंडियान आइडल 13 में गुजरात के बड़ोधरा से आई काव्या लिमय की गाईकी से जजस सिले का जनता तक खूब खुश हुई काव्या लिमय गुजरात के जाने माने संगीत परिवार से आती और खुद भी सिंगर है उनके संगीत के साथ ही लोग उनकी खूबसूरती को भी खूब बसंद करते हैं तो आईए जानते काव्या लिमय के बारे में जिनोंने कुछ दिनों से शोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया है अलिमिनेच होने के बाद काव्या हर रोज सुर्खियों में आ रही है शोँ से बाहर आते ही काव्या ने शोँ को लेकर कुछ ऐसी पोल खोली है जिसके बाद लोग उनके बारे में जानने में दल्चस्वी भी ले रहे कि आखिर ऐसी कौन सी लड़किया जिसने शोँ को लेकर कई बाते खोल दिये काव्या ने बताया कि शो स्क्रिप्टेड होता है और यहाँ पर कपल्स बनाए जाते हैं काव्या लिमे गुजरात के बड़ोधरा से आती है उनके पिता सोचिल लिमे और माता अश्रिता लिमे भी प्रोफेशनल सिंगर है नहीं काव्याली मैं भी सिंगर है और वो सिंगिंग ही करती है और आगे वो बड़ी सिंगर बनने के सपने भी देख चुकी है लेकिन अचारक से उनके लाइफ वीडियोस ने सब की धढ़ करने बढ़ा दी काव्याली मैं ने The Voice India Kids में हिस्सा लिया था कोई सिंगिंग शो के सीजन एक में सेकेंड रनर अप रही थी इसके लिए उन्हें 10 लाख रुपए का इनामी मिला था इनके लावा काव्याली मैं ने अपने मातापिता की तरह सिंगिंग को अपना कर्यार चुना है इसके लिए उन्होंने ट्रेनिंग भी ली है काव्याली मैं तमाम स्टेश परफॉर्मेंस में ही दे चुकी है और लगातार वो बड़ी कोशिशे कर रही है काव्याली मैं इन्डेराइडर 13 में अपनी बेहतरीन परफॉर्मेंस से लोगों का दिल जीत रही है काव्या ने शो के ओडिशन राउंड में जो जिसको अपनी गायकी से खुब इंप्रेस भी कर दिया था काव्या की खुबसूर्ती के चर्चे हर तराफ हो रहे काव्या ने अपनी शांदा सिंगिंग से इन्डेराइडर 13 के टॉप 15 कंटेस्टेंट में जोंगय बनाई और काफी टाइम टक बोहुत शो में ठीकी नहीं लेकिन अचारक से उन्हें शो छोड़ कर जा रही पड़ा इनके बाद काव्या ने में लगा तार अपती अबास से लोगों का ध्यान खीच रही है और अब उमीद करते हैं कि काव्या ने में शोशल मीडिया के जरीए अपनी अबास से देश दुनिया में चाने वारी है इंडियान आड़ा 13 में काव्या लिमे का नाम कंटेस्टन चिराक कोतबाल से भी चोड़ा गया है इनका लफ ट्राइंगल दिखाया गया जिसको लेकर काफी हसी मजाग भी हुआ हाला कि काव्या ने इस बारे पे कुछ कहा नहीं था काव्या लिमे के बारे में किया के लिल्चस बारें जल्द निकाल दिया गया है वैसे तो कुछ लोओ विनर के रूप में देख रहा है थे लेकिन ये सबना तूट गया है